नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल GV MONITOR में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि Paytm postpaid की लिमिट को कैसे बढ़ाएं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी जो है Paytm postpaid की लिमिट को यूज़ करते हैं और दोस्तों आपके जो है Paytm postpaid की लिमिट कम है और आप दोस्तों किस तरह से उसको इंक्रीज़ कर सकते हैं, इस वीडियो में मैं आपके लिए जो है दोस्तों लाइव प्रूफ के साथ यहाँ पर अपनी लिमिट को जो है इंक्रीज़ करके दिखाने वाला हूँ। तो किस तरह से दोस्तों इंक्रीज़ किया जाता है, इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, तो सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगी। तो दोस्तों अगर आप भी जानना चाहते हो तो इस वीडियो को शुरू से एंड तक देखिएगा। और दोस्तों अगर चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और जो साथ में घंटी वाला बटन है उसको भी प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों हम आपके लिए रोजाना इस तरह की काम के इंटरेस्टिंग वीडियो लाते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों मैं जो है आ गया हूँ अपने Paytm postpaid में, यहाँ पर पेटीएम एप्लीकेशन में। तो मैं यहाँ पर Paytm postpaid में आता हूँ तो मैं आप यहाँ पर देख सकते हैं मुझे अभी जो है यहाँ पर कुछ दिन पहले ही मैंने इसको एक्टिवेट किया है। तो एक्टिवेट करने के बाद में मुझे यहाँ पर देख सकते हैं पाँच सौ रुपये की लिमिट मिली है, जिसको मैंने यहाँ पर यूज़ कर लिया है। देख सकते हैं पाँच सौ रुपये की मुझे यहाँ पर लिमिट मिली थी और पाँच सौ रुपये को मैंने यहाँ पर यूज़ कर लिया है। मेरा बिल जनरेट जो है फर्स्ट जनवरी को होगा, मैं इसका रिपेमेंट करूँगा, उसके बाद में ही यहाँ पर मेरी लिमिट बढ़ने वाली है। क्योंकि दोस्तों आप लोगों को पता होगा कि अगर आप जो है कोई भी अगर लोन एप्लीकेशन में लोन के लिए अप्लाई करते हो, उसका रिपेमेंट अगर आप जो है सही समय से करते हो, अगर आप एक भी ईएमआई जो है डिले नहीं करते हो, तो दोस्तों अगली बार में जब आप रिपेमेंट कर देते हो तो उसके बाद में जब आपका लोन खुलता है, जैसे कि आपको पहले दस हज़ार रुपये मिला था तो अब की बार में ज़्यादा मिलेगा, आपको ज़्यादा अमाउंट मिलता है। इसी तरह से दोस्तों यहाँ पर Paytm postpaid में होता है। लेकिन दोस्तों हम जो है Paytm postpaid में अपना यहाँ पर बिल पेमेंट कर देते हैं टाइम टू टाइम, उसके बाद में भी जो है हमारा यहाँ पर लिमिट नहीं बढ़ता है। तो दोस्तों मैं आपके लिए बता दूं, ये आपका जो है आप क्या गलती कर देते हो, जैसे कि दोस्तों आप जो है फ़ोनपे, गूगल पे, अमेज़न, इस तरह से ये जो है ट्रांजैक्शन वाली एप्लीकेशन ज़रूर चलाते होंगे। आप दोस्तों ज़्यादातर ट्रांजैक्शन जो है फ़ोनपे से या गूगल पे से करते होंगे, लेकिन आप जो है पेटीएम से कोई भी ट्रांजैक्शन नहीं करते होंगे। तो दोस्तों आपको क्या करना है, आप जितने भी ट्रांजैक्शन करते हो, जैसे कि आप जो है किसी को पैसे ट्रांसफ़र करते हो, आप दिन में जितना भी लेन देन करते हो वो आप अपने पेटीएम से करिएगा। आप अपने पेटीएम से करोगे तो आपकी जो यहाँ पर ट्रांजैक्शन हिस्ट्री है वो यहाँ पर दोस्तों आपकी ज़्यादा हो जाएगी और जो आपका सिबिल स्कोर है उस पर भी जो है यहाँ पर इफेक्ट पड़ेगा। और जब आपकी ट्रांजैक्शन हिस्ट्री ज़्यादा होगी, आपके अकाउंट में बैलेंस बना रहेगा, तो जो है ये पेटीएम वालों को पता लग जाएगा कि आप जो है ज़्यादा ट्रांजैक्शन करते हैं, उससे दोस्तों आपके जो है यहाँ पर लिमिट इंक्रीज हो सकती है। लेकिन यहाँ पर दोस्तों ऐसा कोई तरीका नहीं है जिससे कि मैं आपको जो है यहाँ पर लाइव प्रूफ के साथ लिमिट बढ़ा के दिखा दूँ, क्योंकि बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं कि सर जो है लिमिट कैसे इसकी इंक्रीज़ करें, तो उस पर एक वीडियो बनाइए। तो मैंने सोचा क्यों ना जो है काफ़ी लोग ज़्यादा कमेंट करते हैं तो मैं इस पर क्यों ना एक वीडियो बनाऊँ। तो दोस्तों मैंने जो है आपको जो तरीका बताया उसी तरह से आप जो है अपनी लिमिट को इंक्रीज़ कर सकते हैं। अब चलिए दोस्तों बात करते हैं, जैसे कि आप जो है नए यूज़र हैं और शुरुआत में आप जो है Paytm postpaid की लिमिट के लिए यूज़ करते हैं, मतलब कि जो है अप्लाई करते हैं, अप्लाई करने के बाद में जब आप यहाँ पर दोस्तों अपना जो पैन डिटेल्स नंबर डालते हैं, आपसे पैन कार्ड नंबर पूछता है, तो आपसे यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट पूछता है, जैसे कि आप काम क्या करते हो, सैलरी बेस पे काम करते हो, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट हो। तो दोस्तों आप जो है ज़्यादातर अपना जो है सैलरी बेस भरिएगा। सैलरी बेस भरोगे आप तो आपको जो है यहाँ पर अच्छी खासी लिमिट देखने को मिल जाती है। जब आप किसी भी कंपनी में या किसी भी एप्लीकेशन में लोन के लिए अप्लाई करते हैं तो दोस्तों आप गलती कर देते हैं, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट सेलेक्ट कर लेते हैं। तो आपको जो है सेल्फ एम्प्लॉयमेंट बिल्कुल भी सेलेक्ट नहीं करना है। सेल्फ एम्प्लॉयमेंट आप सेलेक्ट कर लेते हैं, उससे आपको जो है लिमिट कम मिलती है। किसी भी एप्लीकेशन में अगर आप लोन के लिए अप्लाई करेंगे तो आपको सैलरी बेस ही सेलेक्ट करना है। अगर दोस्तों मैं आपके लिए बता दूँ, यहाँ पर बहुत सारे लोग ये भी कमेंट कर रहे थे कि यहाँ पर जो चार्जेस है इसका चार्जेस कितना लगता है। तो यहाँ पर अगर सौ रुपये से जीरो रुपये से लेकर सौ रुपये तक के बीच में अगर आप जो है कोई भी यहाँ पर लेट फीस जमा करते हो तो आपको यहाँ पर एक भी रुपये का चार्जेस नहीं लगता है। अगर सौ रुपये से लेकर ढाई सौ रुपये के बीच में अगर आप यहाँ पर ट्रांजेक्शन करते हो फीस, तो आपको यहाँ पर जो है लेट फीस पच्चीस रुपये लग जाता है अगर आप जो है डिले कर देते हो तो। अगर दो सौ इक्यावन से लेकर पाँच सौ रुपये के बीच में है तो आपको यहाँ पर पचास रुपये का लेट फीस चार्जेस लग जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको लिस्ट देखने को मिल जाएगी। और भी यहाँ पर दोस्तों कई सारे ऑप्शन होते हैं, जैसे कन्वेंस फीस, तो आपको यहाँ पर कन्वेंस फीस नहीं लगती है। दोस्तों बहुत सारे लोग कहते हैं ये कन्वेंस फीस क्यों लगती है, ये आपके जो स्पेंड करते हैं, आप जो खर्चा करते हैं उसके हिसाब से ये लगती है। बहुत सारे लोग जो है इसको स्पेंड सम, वो इंटरेस्ट समझते हैं, तो दोस्तों ये इंटरेस्ट नहीं है, ये दोस्तों आपको जो है स्पेंड जो आपका खर्चा करते हैं उसके हिसाब से ये लगता है। तो दोस्तों इस तरह से दोस्तों आप जो है अपनी लिमिट को बढ़ा पाएंगे, वरना दोस्तों इसका कोई आसान दूसरा तरीका नहीं है जिससे कि आप अपनी लिमिट को इंक्रीज़ कर पाएँ। तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोग को वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब करके जाएँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद।